नब्बे हजार का माल चार हजार में, मतलब Apple Watch Ultra का क्लोन है, मास्टर कॉपी है। तो इसको मैं टेस्ट करने वाला हूँ, देखते हैं किस तरह की है। वैसे दिखने में पूरी एग्जैक्ट Apple Watch Ultra जैसी है और कमाल की बात इसमें एप्पल का लोगो भी आता है। एक डिस्क्लेमर दे दूं, यहाँ पर मैं फेक प्रोडक्ट या फिर क्लोन वगैरह को प्रमोट नहीं करता हूँ। यहाँ पर सिर्फ मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ और देख रहा हूँ मार्केट में जो इस तरह के क्लोन आते हैं वो किस तरह के होते हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें मिलती है। तो आप भी जानना चाहते हो ना, जानना चाहते हो ना, जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखो। क्यों भाई आ गया स्वाद? नहीं आया तो अभी आ जाएगा, क्योंकि मैं अब इसकी बिल्ड दिखाने वाला हूँ और इसकी डिस्प्ले दिखाने वाला हूँ किस तरह की डिस्प्ले मिलती है। अब देखो इसकी बिल्ड के बारे में बात करूँ ना, दिखने में बिल्कुल Apple Watch Ultra की तरह लगती है। दूर से कोई भी देखेगा ना तो बता नहीं सकता है कोई क्लोन है, और पास से भी आके देखेगा ना तो भी नहीं बता सकता। यहाँ पे ये ऑरेंज कलर का बटन दे रखा है, स्पीकर दे रखा है, क्योंकि इसमें आपको Bluetooth Calling मिलती है, और बाकी ये आपको रोटेटिंग क्राउन मिल जाएगा और ये आपको एक बटन मिल जाएगा। तो ये सारे बटन जो है काम करते हैं, ऐसा नहीं है कि डमी बटन है। और बाकी स्ट्रैप्स वगैरह जो है वो भी काफ़ी अच्छी है, मतलब दिखने में काफ़ी सॉफ्ट सी है, मतलब ऐसा नहीं है कि काफ़ी चीप स्ट्रैप दे दी हो और बीच के जो मेन वॉच है वो अच्छी बना दी हो। बाकी यार इसको ऑरेंज स्ट्रैप के साथ यूज़ करोगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि भाई Apple Watch Ultra की पहचान ही ऑरेंज स्ट्रैप से होती है। लेकिन मैंने यहाँ पर ब्लैक लगाई है क्योंकि भाई मज़ा तो यार ब्लैक वॉच में ही आता है। बाकी देखो इसका बकल वगैरह देखेंगे ना, बिल्कुल Apple Watch Ultra की तरह ही है। मतलब स्ट्रैप में जो है आप डिफरेंस नहीं कर पाओगे कि ओरिजिनल एप्पल की ही स्ट्रैप है या फिर नहीं। हाँ बाकी आप इसको साथ में कंपेयर करेंगे, टच वगैरह करके देखें तो शायद आपको क्वालिटी में डिफरेंस दिख जाए। अदरवाइज आपके हाथ में कोई देख के नहीं बता सकता कि ये कोई स्ट्रैप जो है लोकल है या फिर ओरिजिनल एप्पल की है। खैर यार स्ट्रैप के बारे में क्या बात करनी, हमें देखनी है वॉच। मैं इसको एक बार पावर ऑन कर देता हूँ तो यहाँ पर एप्पल का लोगो दिखेगा। इसका जो रोटेटिंग क्राउन है ना वो वर्किंग है। जैसे मैं यहाँ पर इसको रोटेट करता हूँ तो इसके वॉलपेपर जो है वॉच फेसेस चेंज हो रहे हैं। और मैं यहाँ पर इसका मेन मेन्यू खोल के दिखाऊँ, यहाँ पर मैं इसको डबल टैप करता हूँ तो यहाँ पर इसके मेन्यू चेंज हो जाता है। तो ये बटन भी हमारा सही तरीके से काम करता है। और इसको मैं रोटेट करता हूँ तो इस तरह से क्राउन जो है इसका मेन मेन्यू को भी रोटेट करता है। मतलब ये सब कुछ बटन्स वगैरह वर्किंग है। इधर का जो बटन है वो वही काम करता है जो यहाँ पर ये वाला बटन करता है। इसका जो मेन वॉलपेपर है इस पर डबल टैप करके इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो स्ट्रैप्स के अकॉर्डिंग भी कलर चेंज कर सकते हो। ऑरेंज स्ट्रैप डाल रखी है तो ऑरेंज कलर कर सकते हो। बाकी इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती है, नॉर्मल टीएफटी डिस्प्ले मिलती है। और इसके बेजल्स दिखाऊं तो आप चेक कर सकते हो, कुछ इस तरह के बेजल्स मिलते हैं। और इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलती है। जैसे मैं थोड़ी देर बंद कर देता हूँ, इसके बाद इसकी डिस्प्ले जो है ऑलवेज ऑन पर चली जाती है। भले से एमोलेड नहीं दे रखी, लेकिन फील पूरी आपको Apple Watch Ultra की देगा। तो इसमें मैंने वापस से ऑरेंज स्ट्रैप डाल लिया है और अभी मैं इसके Functions दिखा देता हूँ। ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे ना तो यहाँ पर Bluetooth Calling मिल जाएगा। इसके जो मेन्यू है उसकी चेंज करने का, स्टाइल चेंज करने का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, सेटिंग मिल जाएगी, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और यहाँ पर डायरेक्ट डायलर मिल जाएगा और यहाँ पर इसका ऐप इंस्टॉल करने के लिए इसका क्यूआर कोड मिल जाएगा। इधर से स्वाइप करता हूँ तो जैसा आपको Apple Watch में मिलता है कुछ वैसा ही मिलेगा। ये चार एप्लीकेशन मिल जाएगी और कुछ इन्फॉर्मेशन और टाइम वगैरह मिल जाएगा। इधर से स्वाइप करूँ तो यहाँ पर आपको कैलोरीज मिल जाएगी, स्टेप्स वगैरह मिल जाएगी और कितने किलोमीटर चले वो मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एस पी ओ टू और बीट्स पर मिनट मतलब आप हार्ट रेट और बीपी जो है तीनों एक साथ मेजर कर सकते हो। देखो इसकी एक्यूरेसी पर हमें भरोसा नहीं करना चाहिए, तो कितना एक्यूरेट है वो हम यहाँ पर टेस्ट भी नहीं करने वाले और आपको इस पर भरोसा भी नहीं करना चाहिए। आप जो है मेडिकल इक्विपमेंट का यूज़ कर सकते हो। बाकी इसका मेन्यू खोल के दिखाऊं तो यहाँ पर इस तरह का मेन्यू मिलेगा, जैसे Apple Watch का मेन्यू होता है। क्राउन को रोटेट करता हूँ तो जूम इन जूम आउट कर सकते हो आप और यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। इधर से स्टाइल्स चेंज कर सकते हो, डबल क्लिक करना होगा तो जैसे कि ये स्टाइल आ गया, एक स्टाइल ये है, एक स्टाइल ये है और एक स्टाइल ये है, ये है, मतलब काफ़ी सारे इसके मेन्यू के स्टाइल्स मिल जाते हैं। मैं यहाँ पर इजी वाला कर देता हूँ ताकि यार हमको समझने में आसानी रहे। जैसे कि यहाँ पर स्टेप्स मेजर कर सकते हो, हार्ट रेट है, मैसेज है, फ़ोन बुक है और यहाँ पर म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं, लुकिंग फॉर पे करके अपने फ़ोन को फाइंड कर सकते हो, कैमरा का कंट्रोल कर सकते हो आप। इसमें एक्सरसाइज मिल जाएगी, running, skipping, situp, basketball, Facebook के नोटिफिकेशन देख सकते हो, ट्विटर के नोटिफिकेशन, व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन। तो ये बेसिकली एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ नोटिफिकेशन दिखाता है। तो इन्होंने काफ़ी सारी एप्लीकेशन दिखाने के लिए ये इस तरह से अलग अलग नोटिफिकेशंस कर दिया है। लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, वेदर चेक कर सकते हो, ऐप डाउनलोड करने के लिए इसका क्यू आर कोड यहाँ से स्कैन कर सकते हो, रिसेट कर सकते हो, पावर ऑफ कर सकते हो, मेन्यू स्टाइल चेंज कर सकते हो। इसकी सेटिंग्स खोल के दिखाऊँ तो यहाँ पर सेटिंग्स में काफ़ी सिंपल सा दे रखा है, लैंग्वेज, ब्राइटनेस, डेट, टाइम और अबाउट, बाकी और कुछ नहीं मिलता है। और बाकी इसकी एप्लीकेशंस देखोगे ना, यहाँ पर मैं इसका मेन्यू दिखाता हूँ तो बिल्कुल जैसे Apple Watch में जूम होता है ना, एनिमेशन काफ़ी स्मूथ सी मिलती है। और मज़े की बात बताऊँ ना, मैंने इस वॉच को अपने आईफोन से ही कनेक्ट कर रखा है और काफ़ी सही तरीके से काम कर रहा है। Bluetooth Calling वगैरह, नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ बढ़िया चल रहा है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए इसके एप्लीकेशन को इसमें ही आपको क्यू आर कोड मिलता है, वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो एंड्रॉयड में इंस्टॉल करना है या फिर आईओएस में इंस्टॉल करना है। तो फिलहाल एंड्रॉयड में काफ़ी सही तरीके से वर्क कर रहा है। Bluetooth Calling यूज़ करने के लिए यहाँ पर दो दो ब्लूटूथ से कनेक्ट करना पड़ता है, वॉच अल्ट्रा और वॉच अल्ट्रा कॉल। अब इसका Bluetooth Calling फीचर यूज़ करके दिखाऊँ ना, तो यहाँ पर ऊपर जाता हूँ, डायलर पर जाता हूँ, एक नंबर डायल करता हूँ और इसको डायल करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। ठंड में मेरा हाथ नहीं चल रहा है, तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। कॉल को कट कर सकते हो, इसका स्पीकर की वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो। मैं फुल करके दिखा रहा हूँ, फिर इसकी ना साउंड सुन के देखना किस तरह की मिलती है।
और तियालीस दशमलव तीन दो एम बी है जो आपके दो जीबी।
तो अभी आप इसके साउंड चेक कर सकते हो, काफ़ी सही मिल रही है। अभी मैं आपको इनकमिंग कॉल का दिखाता हूँ किस तरह का इंटरफेस दिखता है। तो इनकमिंग कॉल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। मैं इसको रिसीव करके दिखाऊं तो यहाँ पर वही है, आप इसकी वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हो या फिर कॉल को डिक्लाइन कर सकते हो। तो इस क्लोन के बारे में और भी जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप चेक कर सकते हो। बाकी आपके क्या ओपिनियन है, क्या आप इस तरह की वॉच खरीदते हो या फिर आप इसको अवॉइड करते हो, मैं जानना चाहता हूँ आपके क्या थॉट्स है वो नीचे कमेंट में बता देना। इस तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हो या फिर इसकी और डिटेल में टेस्टिंग और रिव्यू चाहते हो तो भी नीचे कमेंट में बता देना, मैं इसकी वीडियो बना दूंगा। तो अगर इस वीडियो में एक मंथ में एक हज़ार लाइक आ जाते हैं तो मैं इसका वन मंथ लेटर वाला रिव्यू लेकर आऊंगा, मतलब एक महीना पूरी टेस्टिंग के बाद क्या एक्सपीरियंस रहा है वो मैं वीडियो बना दूंगा। तो जल्दी से लाइक करो और तब तक के लिए बाय। अल्ट्रा का मास्टर कॉपी है।